हेलो, मैं हूँ रेखा यादव और आप देख रहे हैं Boldsky. गर्भपात महिलाओं के लिए एक ऐसी पीड़ा होती है जो ना उन्हें सिर्फ मानसिक रूप से परेशान करती है, बल्कि शारीरिक रूप से भी तोड़कर रख देती है। गर्भपात के बाद उल्टी आना, बुखार, खून बहना, पेट में दर्द जैसी समस्याएं होने लगती हैं। लेकिन कुछ महिलाओं को गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ता है। यदि गर्भपात के समय परेशानी अधिक ना हुई तो महिला कुछ ही दिन में हेल्दी हो जाती हैं, लेकिन ये समस्या अधिक हो तो उन्हें गर्भधारण करने में परेशानी हो सकती है। तो आइए आज हम आपको बताते हैं कि गर्भपात के बाद आपको कौन-कौन सी परेशानियां हो सकती हैं और उनके उपाय क्या हैं। सबसे पहले बात करते हैं मानसिक परेशानी की। गर्भपात के बाद किसी भी महिला के लिए वो समय बड़ा ही दुखदाई होता है। बच्चा खो देने के कारण वो मानसिक रूप से परेशान रहती हैं और इसके लिए वो कभी-कभी खुद को दोषी समझने लगती हैं। ऐसे में उनका स्वभाव गुस्सैल या फिर चिड़चिड़ा हो सकता है। इस समय घर वालों को कोशिश करनी चाहिए कि वो महिला को घर पर अकेले ना छोड़े, उनके साथ रहें, उन्हें इमोशनल सपोर्ट दें और उन्हें खुश रखने की कोशिश करें। साथ ही इस समय से गुजर रही महिलाओं को चाहिए कि वो डायरी लिखें, ब्लॉग लिखें, अपनी बातों को शेयर करें। इससे उनका मन हल्का होगा। मानसिक के बाद बात करते हैं शारीरिक परेशानी की। अबॉर्शन होने के बाद बहुत ज़्यादा खून बह जाता है। कुछ एक महिलाओं को दो-दो घंटे पर पैड बदलना ज़रूरी है, लेकिन अगर किसी को लगता है कि उनका ब्लड फ्लो अधिक हो रहा है तो उन्हें बिना देर किए डॉक्टर से ज़रूरी सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। दूसरी प्रॉब्लम होती है डायलेशन एंड क्यूरेटाज की। गर्भपात ठीक प्रकार से नहीं होने के कारण बच्चेदानी में कुछ टिश्यू रह जाते हैं। अगर ये टिश्यू बच्चेदानी में रह जाए तो दोबारा गर्भपात होने की संभावना बढ़ सकती है। ऐसी सिचुएशन में डायलेशन एंड क्यूरेटाज जरूरी होता है, क्योंकि बच्चेदानी में इन्फेक्शन 10 में से 7 महिलाओं को होता है, इसलिए उन्हें इस प्रोसेस से गुजरना जरूरी है। तीसरी प्रॉब्लम आती है बार-बार अबॉर्शन या गर्भपात हो जाने की। किसी-किसी महिला को एक बार गर्भपात हो जाए तो लगातार 2 से 3 बार गर्भपात की परेशानी हो जाती है, जिससे उनका शरीर कमजोर होने लगता है। इसके अलावा एक प्रॉब्लम है इन्फेक्शन का। गर्भपात से योनि और बच्चेदानी में इन्फेक्शन के चांस रहते हैं। ये इन्फेक्शन जानलेवा भी हो सकता है। ऐसी सिचुएशन में डॉक्टर से जरूर सलाह लें और सही उपचार जरूर करें। साथ ही अबॉर्शन कराने से एक्टोपिक प्रेगनेंसी के चांस बढ़ जाते हैं। इस प्रेगनेंसी में अंडे बच्चेदानी में ना पनप कर फैलोपियन ट्यूब या आसपास पनपने लगते हैं। ऐसे गर्भधारण का कोई भी मतलब नहीं बनता, लेकिन शरीर को अबॉर्शन जैसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही गर्भपात बांझपन का बड़ा कारण है।
गर्भपात से महिला की प्रजनन क्षमता प्रभावित होती है, जिससे उसे अगली बार गर्भधारण करने में परेशानी हो सकती है। इसके साथ ही जो अन्य परेशानियां होती हैं उनमें है योनि से बदबूदार चिपचिपा पदार्थ निकलना, तेज बुखार आना, पेट में जोर का दर्द होना और दर्द का कम ना होना। इसके अलावा लगातार खून का आना। अबॉर्शन कराने पर किसी भी तरह की मानसिक और शारीरिक समस्या के प्रति सजग रहना चाहिए और किसी भी बात को अनदेखा नहीं करना चाहिए। कई बार ये समस्या बड़ी समस्या बन सकते हैं और जानलेवा भी हो सकते हैं, क्योंकि महिलाओं की मृत्यु के कुछ बड़े कारणों में से एक गर्भपात भी है। इसलिए इस समय महिला के साथी और परिवार को चाहिए कि वो उनका साथ दे। ऐसे समय में धैर्य, हिम्मत और आपसी सहयोग दवा से अच्छा काम करते हैं। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी और आपके काम भी आएगी। ऐसी ही जानकारी के लिए देखते रहिए Boldsky और हमें लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए।